Kalki two nine eight nine A D is making records all around and as expected. इस मूवी से उम्मीद थी ही कि ये बहुत सारे रिकॉर्ड बनाएगी, बट एक बड़ी अजीब सी नेगेटिव वाइब चल रही थी इसके आसपास, क्योंकि prabhas की लास्ट मूवीज कुछ खास अच्छा कर नहीं पाई थी। ये मूवी को कई बार डिले कर दिया गया था, जिसकी वजह से जो सारे पैसों के पंडित हैं मूवी इंडस्ट्री के अंदर वो अटकने लगा रहे थे कि शायद ये उतना अच्छा ना कर पाए। पर prabhas ने एक बहुत बड़ा मुक्का मार दिया है ऐसे लोगों की सोच पे, ऐसे लोगों के दिमाग पे, क्योंकि kalki two nine eight nine बन गई है पूरी मूवी इंडस्ट्री की थर्ड हाईएस्ट ओपनर। एक सौ पचानवे करोड़ के आसपास की ओपनिंग की है इस मूवी ने पहले दिन में वर्ल्ड वाइड में। Mind you, it is a mid week non holiday big event release और विद वेरी लेस हाइप, बहुत कम हाइप थी इसके अंदर, फिर भी इस मूवी ने इतनी जबरदस्त ओपनिंग की है और उस लिस्ट में तीसरे नंबर पे अपनी जगह बना ली है। आर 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 और बाहुबली के बाद kalki two nine eight nine eight एक ऐसी मूवी बन गई है जिसने हाईएस्ट ओपनिंग की है अपने पहले दिन पे। यार पहले ही दिन पे दो सौ करोड़ का छक्का मार के prabhas ने एक बार फिर से साबित कर दिया कि क्यों prabhas को इतनी ज्यादा हाइप दी जाती है, क्यों prabhas को इतना बड़ा स्टार माना जाता है। इतना ही नहीं, मूवी ने हिंदी में भी एक बहुत डिसेंट स्टार्ट दिया है। बाईस पॉइंट पांच करोड़ के आसपास का पहला दिन गया है prabhas की मूवी का। एक और बहुत बड़ा पॉइंट है, इस दिन इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का सेमीफाइनल भी था। डिस्पाइट that prabhas की मूवी ने, kalki ने इतना बढ़िया एक ओपनिंग डे निकाला है। एक और बहुत बड़ा फैक्टर यहाँ पे ध्यान में रखने वाला ये है कि पंजाबी इंडस्ट्री में यानी नॉर्थ साइड पे भी एक बहुत बड़ी मूवी रिलीज हुई है जिसका नाम है जट एंड जूलियट थ्री, जो दिलजीत और नीरू बाजवा की मूवी है, जो दोनों ही मेगा स्टार्स हैं नॉर्थ के अंदर। और इस मूवी ने भी अपने पहले दिन साढ़े दस करोड़ यानी ग्यारह करोड़ के आसपास की कमाई की है। तो इतने सारे फैक्टर्स होने के बावजूद prabhas ने एक जबरदस्त ओपनिंग दी है। एंड मैं अपने रिव्यू में भी बोला था कि अभी लोगों को इसके बारे में और पता चलेगा, जैसे जैसे रिव्यूज आउट होंगे वैसे वैसे जो है इस मूवी की कमाई बहुत ज्यादा बढ़ने वाली है। एंड कोई बड़ी बात नहीं होगी अगर ये मूवी हजार करोड़ का वो नंबर पार कर जाती है, because इसकी एक नेगेटिव हाइप थी जो धीरे धीरे पॉजिटिव में कन्वर्ट हो रही है। जैसे जैसे रिव्यूज आउट हो रहे हैं, रिव्यूज बहुत ज्यादा पॉजिटिव हैं और मूवी वर्थ वॉचिंग है। इंडिया में तो प्यार मिल ही रहा है, बट वर्ल्ड वाइड बहुत जबरदस्त प्यार मिल रहा है इस मूवी को। नाउ देखने वाली बात यह है कि पहला वीकेंड खत्म होते होते इसकी कमाई कहाँ जाती है, but as of now massive massive number of one ninety five crore on first day and twenty-two point five crore in Hindi only, and one ninety-five crore was in all language worldwide is a very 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 big number. And Prabhas ने अपना सिक्का एक बार फिर से जमा दिया है। कमबैक हो तो ऐसा हो वरना ना हो। क्या कमबैक किया और क्या मूवी बनाई है। Hats off to Naga Ashwin, ये टॉपिक उठाने के लिए, हमारी हिस्ट्री को मूवी के अंदर लाने के लिए, ताकि हमारी फ्यूचर जनरेशंस को इन सब चीजों के बारे में पता चले। मजा आ गया, कमाल की मूवी है। जल्दी कमेंट में बता दो किसने मूवी देख ली, किसने इस एक सौ पचानवे करोड़ में कंट्रीब्यूशन कर दिया है और कौन वो लोग हैं जिन्होंने अभी ये मूवी देखनी है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना।